यह लेसन्स CPL के पहले मॉड्यूल यानि इंट्रड़क्शन टु कम्प्यूटर्स पर मुझतमिल है जिसे हम मॉड्यूल वन कहते हैं हम मॉड्यूल वन के पहले हिस्से से इस कोर्स का अगाज करते हैं जिसमें हम आपको कम्प्यूटर के सौफ्ट्वेर, हार्डवेर और उसके मुक्तलिफ फीचर्स के बारे में बताएंगे इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे कि कम्प्यूटर क्या है, इसके क्या फवाइद है, कम्प्यूटर से मुतलिक कौन सी बेसिक टर्म्स है और कम्प्यूटर की कितनी एक्साम है चलिए अब हम देखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है ये कोई जादू नहीं बलके वो मशीन है जिसे इनसान ने अपने रोजमर्णा काम को ज्यादा आसानी और बेहतर तरीके से करने के लिए इजाद किया है कम्प्यूटर का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि बहुत ज़्यादा मेहनत और वक्त लेने वाला काम इंतहाई असानी और कम वक्त में कर देता है इसके अलावा कम्प्यूटर की मदद से किये जाने वाले कई काम इनसानी काम के मुकाबले में ज्यादा काबले भरोसा होते है एक और खास सहुलत जो कम्प्यूटर हमें मुहिया करता है वो मालुमात का महफूज करना है अगर आप दुनिया की सारी लाइबरीज की किताबों के कॉंटेंट्स को एक जगा पर महफूज करना चाते हैं तो वो एक बड़े कम्प्यूटर में स्टोर किये जा सकते हैं आपके सामने ये एक कम्प्यूटर है ये एक ऐसी डिवाइस है जिसे हम कुछ मालुमात, हिदायात या डेटा देती हैं कम्प्यूटर दी जाने वाली मालुमात पर कुछ काम करता है और फिर हमें मतलूब अनतायच या रिजल्ट्स फराहम करता है ये कम्प्यूटर का एक मुक्तसर सा तारुफ था कम्प्यूटर से मतलक कुछ ऐसी बेसिक टर्म्स भी हैं जिनका जानना बहुत जरूरी है और जो हमारे कॉर्स में कसरत से इस्तिमाल होंगी जैसे इन्पूट, आउटपूट, सौफ्टवेर, हार्डवेर और इन्टनेट वगेरा सबसे पहले एक बहुत आम इस्तिमाल होने वाली टर्म इन्पूट है इन्पूट के मानी किसी सिस्टम को कोई चीज या डेटा फराहम करना है कम्प्यूटर इन्पूट से मुराद कोई ऐसी चीज या डेटा है जो हम कम्प्यूटर को फराहम करते हैं रोजमर्राज जिन्दगी में इसकी मिसाल एक जूसर की ली जा सकती है जिसमें हम मुख्तलिफ किसम के फल डालते हैं जूसर इन फलों का रस निकाल कर गुदा अलहदा कर देता है गौर करें ये फल जूसर के लिए इन्पूट है वो चीज जो कम्प्यूटर को इन्पूट देने के लिए इस्तमाल होती है वो इन्पूट डिवाइस कहलाती है जैसे keyboard एक input device है, क्यूंकि ये computer को data देने के काम आता है बिल्कुल इसी तरह अगर हम अपने juicer की example दोबारा देखें, तो किसी juicer के अंदर आपको फ़ल डालने के लिए हाथ इस्तमाल करना पड़ता है इसका मतलब ये हुआ कि हाथ juicer के लिए input device है आम तौर पर इस्तमाल होने वाली computer की input devices में keyboard, mouse और scanner वगारा शामिल है जिनकी तफसील आप अगले lesson में देखेंगे Computer इस्तमाल करने की बुन्यादी वज़ा इससे कोई information या results हासल करना है तो अगली बहुत आम इस्तमाल होने वाली term output है Computer जो हमें information या results देता है उसे हम output कहते हैं So output का मतलब हुआ कुछ निकालना या मुहया करना मिसाल के तौर पर किसी tube bell से हासल होने वाला पानी tube bell की output कहलाती है और juicer से निकलने वाला juice juicer की output कहलाती है इसी तरहां thresher से निकलने वाले गंदम के दानी thresher की output है वो जीज जो output हासल करने के लिए इस्तेमाल होती है उसे output device कहते है मसलन जूसर की मिसाल में glass या cup output device है क्यूंकि इसकी जर्ये हमें juicer में से output मिल रही है यानि juice अगर हम thresher की मिसाल को दोबारा देखें तो इस जगह को thresher की nozzle कहा जाता है यहां से गंदम के दाने बाहर निकल रहे हैं इस तरह nozzle thresher की output device है इसी तरहां computer से output लेने के लिए हमें output devices की जरूरत होती है आम इस्तमाल होने वाली computer output devices में printer, monitor और speaker शामिल है अभी तक हमने जुन terms के बारे में बात की उनमें input, input devices, output और output devices शामिल है अब जो हम next term देखेंगे वो processing या computer processing है रोज मर्रा जिन्दगी में processing को समझने के लिए आईए thresher की मिसाल को दुबारा लेते हैं जब thresher को कटी हुई गंदुम input की जाती है तो ये इस पर कुछ काम करता है यानि इसके दाने और भुस अलहदा-अलहदा करता है इस काम को thresher की processing कहते हैं इसी तरह computer input पर internally कुछ काम या processing करता है जिससे output हासिल होती है Storage इसके अलावा computer के अंदर information को store करने की भी सलाहियत मौझूद है इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि हमें जगा-जगा जाकर बारी-बारी information को collect नहीं करना पड़ता बलके हर information को हम एक जगा एक computer के अंदर store कर सकते है इसको explain करने के लिए जो term इस्तमाल की जाती है वो storage है देखे, ये वही चाना पहचाना thresher फिर आपके सामने है इससे निकलने वाली गंदुम को बोरियों में महفوظ या store कर सकते है रोसमरा सिंदगी की एक और मिसाल, library की है जहां हर किसम के subjects के मुतालिख मुख्तलिफ किताबें मौजूद होती है जैसे maths, politics, science वगएरा गोया library के अंदर हर किसम की किताबें मौजूद होती है आपको मुख्तलिफ जगों पर जाकर उन्हें ढूनने की जरूरत नहीं पड़ती बलके ये एक ही जगा पर मिल जाती है बिल्कुल इसी तरह कंप्यूटर में मुख्तलिफ किसम का बेशमार डेटा और information store की जा सकती है ताकि बवक्ते जरूरत कामा सके और हमें इसे मुख्तलिफ जगों पर जाकर ढूनना ना पड़ी कंप्यूटर में information को store करने के लिए कुछ storage devices होती है जिनकी तफसील हम आपको अगले lessons में बताएंगे इस से मुतालिफ चन नाम आप से हिन नशीन कर लें मसलन इसमें ROM, RAM, Hard Disk, Memory Cards, USB Discs, CDs और DVDs शामिल है Storage Devices आपकी चीजों को एक जगा महफूज रखने के लिए इस्तमाल होती है आपके किचन में मुख्तलिफ मसाला जात को store करने के लिए cabinet इस्तमाल होती है अगली टर्म जिसका हम जिक्र कर रहे हैं वो hardware है मतलब वो चीजें जिने आप छूज सकते हैं और जिनकी मदद से मुक्तलिफ काम किये जाते हैं आपने चाय का चमच तो देखाओगा जी, चाय का चमच भी एक hardware है अगर आप इस hardware को चाय के अंदर चीनी डालने के लिए इस्तमाल करें तो वही hardware एक input device का काम करता है इसी तरह अगर आप एक पानी की बाल्टी को पानी निकालने के लिए इस्तमाल करें तो वही बाल्टी output device का काम करती है इसी तरह computer में अब तक हमने जिन input, output और storage devices का जिकर किया वो computer का hardware कहलाती है अब सवाल ये पैदा होता है कि computer अपने hardware devices या output और input devices को किस तरह इस्तेमाल करता है इस सवाल के जवाब में हमारे सामने एक नई डर्माती है जिसे हम software कहती है software से मुराद वो हदायात हैं जिनकी मदद से computer अपने hardware को इस्तमाल करता है यहाँ अगर आप गोर करें तो हदायात से मुराद वो चीज़ें जिने आप सोच तो सकते हैं, लिख भी सकते हैं, लेकिन आप छू नहीं सकते है software भी बिल्कुल ऐसी ही चीज़ है, जिसे ना तो आप छू सकते हैं और ना ही इसका कोई वजन है और ना ही यह hardware की तरह नजर आता है, लेकिन यह computer को इस्तमाल करने में एक बहुत एहम किरदार अदा करता है इसकी मिसाल हम यू ले सकते हैं, कि जब आप अपना computerized ID card बनवाने जाते हैं, तो operator एक input device के जरीए सारा data अपने computer को फरहम करता है computer इस data को input के तौर पर लेता है, और इसको information में तबदील कर देता है फिर इसको card पर लिखने के लिए एक खास तर्टीब देता है, यानि ये देखता है कि card पर कौन सी information पहले आएगी और कौन सी बाद में इस तरह जब computer हमें computerized, शनाखती card, output के तौर पर देता है, तो इसके लिए भी software ही इस्तमाल होता है अब तक हमने computer के कुछ फवायद और कुछ एहम terms को देखा है अब हम देखेंगे कि computer की कौन सी एकसाम है computer को जिन बुनियादी एकसाम में तक्सीम किया जाता है, वो कुछ इस तरह है supercomputers, mainframe computers, server, microcomputer, game consoles, mobile computers and mobile devices, or embedded computers supercomputers, सबसे पहले computer की type, supercomputer है यह वो computers हैं, जो सबसे ज़्यादा तेज रफ़तारी से अपना काम सर अंचाम देते हैं यह computers एक वक्त में एक ही काम करते हैं, लेकिन इंतहाई accuracy के साथ चुकि यह computers बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं, इसलिए इनकी कीमत भी ज़्यादा होती है कुछ मशूर supercomputers में, Titan, Tiani 2, और K computer शामिल है mainframe computers, supercomputers से छोटे और ज़रा सी कम रफ़तार रखने वाले computers को हम mainframe computers कहते हैं लहाजा next type जो computers की आप देख रहे हैं, वो mainframe computers हैं यह computers size के लिहाज से भी बड़े होते हैं, इसलिए इनमें ज़्यादा information को store करने की सलाहित मौचूद होती है इसके साथ साथ mainframe computers कीमत में भी बहुत महके होते हैं पाकिस्तान में यह computers, PIA, banks और बहुत सी दूसरी organizations में इस्तामाल हो रहे हैं servers, mainframe computers के बाद जिन computer की बारी आती है, वो servers कहलाती है इन computers की काम करने की रफ्तार, mainframe computers के मुकाबले में कई गुना कम होती है servers का बुन्यादी काम, hardware, software और network पर मौजूद, resources तक रसाई कंट्रोल करना है यानि बहुत सारे computer, network के जरिये, server के साथ मुनसलिक होती है और वो server के जरिये hardware, software और दूसरे resources तक रसाई हासिल करती है हम computer networks के बारे में अगले lessons में तफसील से जानेंगे इनमें Dell, HP और Acer के servers ज्यादा मशूर है Micro computers Micro computers को आम तोर पर PC या personal computers भी कहा जाता है ये सबसे ज्यादा इस्तमाल होने वाले computers हैं जो offices, schools, colleges और घरों में भी इस्तमाल किये जाते हैं इन computers के काम करने की रफ़तार, mainframe computers और servers के मुकाबले में कई गुना कम होती है और इसलिए इनकी खीमत भी बहुत ज्यादा नहीं होती इन computers को आपकी मेज पर रखने के लिहाज से design किया गया है इन में ज्यादा मशूर IBM, Dell, HP और Apple Macintosh computers है Game Console Game Console एक ऐसी computing device है जिस पर एक या एक से ज्यादा अफराद वीडियो गेम खेल सकती है ये portable devices होती है यानि इनको आसानी से एक जगा से दूसरी जगा ले जा सकती है कुछ मशूर गेम कंसोल में Microsoft का Xbox 360, Nintendo का Y और Sony का PlayStation शामिल है Mobile Computers Mobile Computer एक ऐसा computer है जिसे आप आसानी से एक जगा से दूसरी जगा ले जा सकती है इनकी computing power तकरीबन personal computer जैसी होती है Mobile Computer की मिसाल laptop computer या notebook computer है Mobile Devices Mobile Device एक ऐसी computing device है जोके आसानी से आपके हाथ में समा सकती है इनकी computing power personal computer से जड़ा कम होती है Mobile Device में smart phones, e-book reader और digital cameras शामिल है Embedded Computer Embedded Computer एक ऐसा computer होता है जिसे किसी product में एक component की तौर पर इस्तिमाल किया जाता है क्यूंकि ये किसी बड़ी product का एक हिस्सा होती है इसलिए इनका size बहुत छोटा होता है और इनकी computing power भी बहुत कम होती है DVD player, digital TV और photocopy machines चंद ऐसी product हैं जिन में Embedded Computer इस्तिमाल होती है जी, तो अब तक हमने Module 1 के इस हिस्से में जिन चीजों और concepts को discuss किया वो ये बात जाहिर करती हैं कि Computer हमारी जिन्दगी में क्या किर्दार अदा करता है और कितना जरूरी है Summary जी, तो अब तक Module 1 के इस हिस्से में हमने जिन चीजों और concepts को discuss किया वो ये बात जाहिर करता है कि computer हमारी जिन्दगी के लिए कितना एहम है Model 1 के इस हिस्से में हमने देखा कि computer क्या है ये हमारी रोज मरा जिन्दगी में किस तरह इस्तमाल होता है और इसके क्या फवाइद है हमने computer से मुतलिक मुक्तलिफ एहम terms को देखा जैसे input, output, storage वगेरा इसके अलावा हमने ये भी देखा कि computer के मुक्तलिफ एक्साम कौन सी है